आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट भाई आप तो भाई सारी रात दिन रात मेहनत करके वीडियो बनाते हो बट उसमें जो हैना व्यूस नहीं आते हैं तो इसका मेहना मेंन रिजन आज इस वीडियो में बताने वाला हूं बेसिकली ये वीडियो का टाइम और टाइम जो होता है और उससे जो हना आपके वीविंग पे कैसे इंपैक करता है बेसिकली आपका व्यूस जादा और कम क्यूं हो जाता है तो बेसिकली अपलोड टाइम के उपर इसके बारे में जो टिप्स है जो की खतरनाक ट्रिक्स है उस जो है उसका रिजल्ट अच्छे से अच्छी मिले 100 से 100% रिजल्ट मिले आईसा ना हो कि आप वीडियो अपलेट कर रहे हो कर रहे हैं और आपने वीडियो भी छोड़ दिया है तो आपको टिप्स पता भी नहीं चलेगा तो इसके लिए मैं बोल रहा हूँ वीडियो को पूरा करते हो अगर तुम्हें रिजल्ट नहीं मिलेगा तो मुझे कमेंट करके बताना अन्सकाप्सकाइब कर लेना मैं चैनल को डिलिट कर दूगा इस चैनल को हम मैं बन कर दूगा क्योंकि मैं यहां पर आप लोगों के help के लिया हूँ सपोर्ट करने के लिए आय हूँ और मैं यहाँ पर एक दब मोस्ट एक्यूरेट इंफॉर्मेशन यहाँ पर देते हूं तो चलिए दस्तों वीडियो को आगे शुरू करते हैं तो बेसिकली जैसा मैंने स्टार्टिंग में बता है आप मेहनत तो बहुत करते हो और वीडियो अप्लोड भी करते हो हाई कॉलिटी जबर जबर्दस थम्नेल बना दे तो अच्छी टाइटल डेस्क्रिप्शन सभी चीद एवन करते हो बड़ तब पर भी आपको व्यूस नहीं आते हैं इसका एक मेजर कारण होता है अपलोड टाइम जैसा कि आपने सुना हाँ अपलोड टाइम बेसिकली आप में से करीबन 60-70 पर मैं उनको बता देना चाहता हूं कि जब आप देखो यूटूब के अलगरिटम कैसे काम करता है अपलोड टाइम से यूटूब जो है ना कोई इनसान तो नहीं है वह एक मिशीन है उसके पीछे एक सॉफ्टैर है अलगरिदम है कुछ mathematical calculation करता है आपके वीडियो पर किये रहते हों कि उसका analytics वहाँ पर लिखके आता है कि please come back after two or three days later please come back after four hours later to see the exact video analytics correct अब हिंदी में बोलूँ कि जैसे आप वीडियो अपलोड करते हो तो वहाँ पर देखो YouTube का YT Studio में आपको दिखा देगा कि भाई आप इतने दिन के बाद में या फिर एक या दो दिन के अरिएरितम करता किया इस टाइम में जो STARTIG 24 आर्ट जो होता है न इंपोटेंट होता है और स्टार्टिंग के लिवसक्रिषर होते हैं तो मैं उस पे बाद में बताता हूं पहले जो 24 आर्ट वाला फंडा बताता है कि आपका प्यूरा वीडिपा आनालेसिस होता है चैनल व और वीडियो का ओवराल ग्रोथ जो हैं कमबाइन करके उसके हिसाब से इंप्रेशन्स यूजर को भेगता है अगर मान लो आप मान लो क्या मतलब यही होता है बैसिकली आप यूजली ज्यादा तर यूटूबर्स लोगा रात में वीडियो को मतलब एडिट वगरा कंप्लीट कर लेते हैं और फटाक से अपलोड कर देते हैं स्टार्टिंग में मैं भी गलती कर रहा था अपने दूसरे चैनल पर तो रात में अपलोड करने से क्या होता है अगर आप इंडिया से कर रहे हो तो भाई इंडिया वीवर्स के लिए कर रहे है तो रात में तो लोग सोई रह स्टार्टिंग के टू आर्स में अगर आपको दो या चार व्यूस भी आ जाएगा ना तो ज्यादा चांस रहाता है कि अगले 24 आर्स में जाना उसका अट लीस्ट इंटु चार व्यूस दिया जाता है तो का यूटयू का अलगरिधम इस तरीके से काम करता है तो स्टार्टिंग के दो गन्ते बहुत होता है अब तो आपने तो रीजन जान लिया तो बेसिकलिऄ आप मैं बताँगा कि आप किस समे में इसको अपलोड करना चाहिए तहा कि आप को बहत से बहतर रिजल्ट मिले तो पहले तो आप जो हैं अपने वाइटी स्टूडियो में जाकर के चेक करें कि आपके वीवर्स कहां से हैं कौन सी लोकेशन से हैं इंडिया से हैं भूतान से हैं बांगला देश से हैं या फिर कोई और अन्य देश से हैं तो उनके हिसाब से आप जो 4 p.m. जो है न कोई भी देश का है दिन का टाइम होता है बट ये चीजे चेंज हो जाती है country पे country आपके content के उपर और आपको channel के उपर जैसा कि देश तो अगर आप technical videos वगरा पोस्ट कर रहे हो तो ज्यादा तर जो है ने technical videos आज कल जो है न शाम के time में देखा जाता है अगर आप cooking videos upload कर रहे हो तो वह ज्यादा तर दोफ़हर के time में देखा जाता है तो इस तरह के हर तरह के category के different time बना हुआ और आपका channel पर एक ऐसे depend करता है आपका जो है ज्यादा views आ रहा है तो मैं recommend करता हूँ कि 5 बजने से आधा घंटा या फिर एक 15 मिनट पहले आप videos upload कर देखे ताकि फटाक से नोटिफिकेशन आपके viewers के बजा है और starting में ही देखें तो basically क्या होता है देखो starting के 2 घंटे अगर views आपके ज्यादा होते हैं तो ज्यादा chances रहता है कि आपके वीडियो जो है यूटूब ज्यादा recommend करें ज्यादा impressions बेज़ें अगर ज्यादा यूटूब इंप्रेशन बेजता है कि व्यूस भी ज्यादा आने का chances रहता है और आपका वीडियो वाइरल होने का chances रहता है तो यह रहा एक खास tip आप लोगो होता भाई नीचे comment करके मुझे जरूर बताना मैं definitely try करूंगा उनका answer देने के लिए तो मिलता हूं अगले वीडियो में आप लोगों से दोस्तों अगर हाँ दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है नीचे like जरूर करना क्योंकि उससे मुझे motivation मिलता है आपको भी कमेंट्स का reply करने के लिए जाता हूं मैं मिलता हूं अगले वीडियो में तब तक लिए बाई बाई